तेल में बस ये चीज़ मिला लो, बाल इतने ज़्यादा लंबे घने हो जाएँगे कि आप संभाल नहीं पाएँगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बालों को किस तरह से काला घना लंबा बना सकते हैं, किस तरह से हमें अपने बालों की केयर करना चाहिए। कई बार हम इतने बिजी रहते हैं दोस्तों कि हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं रहता है कि हम अपने बालों की प्रॉपर केयर कर सकें, और इसी से हेयर फॉल की समस्या, स्प्लिट एंड की समस्या, डेंड्रफ की समस्या बढ़ती जाती है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, समय-समय पर बालों में तेल लगाना बहुत ज़रूरी है। जितना बढ़िया आप बालों में तेल लगाएंगे, ऑयलिंग करेंगे आप, उतने ही आपके बाल हेल्दी रहेंगे। सप्ताह में दो बार या तीन बार आप ऑयल ज़रूर लगाएं। आपको आज मैं जो रेमेडी बता रही हूँ दोस्तों, यदि आप इस रेमेडी को फॉलो करते हैं तब आप देखेंगे दो सप्ताह में ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा, बालों का टूटना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया है प्याज। आपको लेना है लाल छिलके वाला प्याज, सफ़ेद छिलके वाला प्याज नहीं लेना है दोस्तों। लाल छिलके वाले प्याज में सल्फ़र की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। आपने देखा होगा जब भी हम प्याज काटते हैं हमारी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। इसका कारण है प्याज में होता है सल्फ़र, और यही सल्फ़र हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। साथ ही साथ जो प्याज होता है दोस्तों, सल्फ़र की क्वांटिटी के कारण सबसे अच्छा होता है बालों के लिए। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है। हमारे बालों से, हमारे स्कैल्प से जुड़ी हुई कई समस्याओं को, कई तरह के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है प्याज का रस। डेंड्रफ की समस्या भी हल होती है दोस्तों। प्याज का रस लगाने से बालों का झड़ना बिल्कुल ही रुक जाएगा और बाल आपके अच्छे घने मजबूत होंगे। सबसे पहले प्याज का छिलका मैंने उतार लिया है और मैंने यहाँ पर लाल छिलके वाला ही प्याज लिया है। और इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, प्याज को आप चाहें तो बारीक बारीक टुकड़ों में काट कर ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका, इसे पीस कर इसका रस निकाल सकते हैं। वो भी एक तरीका है। यदि आप ग्राइंडिंग जार में नहीं पीसना चाह रहे हैं तब तो आप प्याज को सादा कद्दूकस कर लें। किसी भी ग्रेटर की मदद से आप इसे ग्रेट कर लें और फिर आप प्याज का रस निकाल सकते हैं। हमें तो चाहिए ओनियन जूस। प्याज का रस हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है दोस्तों। मतलब मेरा ये खुद का अनुभव है, यदि बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, हेयर फॉल की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दोस्तों, तब तो आप प्याज का रस ज़रूर लगाएं। इसके साथ ही आपके जो बाल हैं काले भी रहेंगे, घने भी रहेंगे। तो बस इस कद्दूकस की सहायता से एक बड़े साइज़ के प्याज को मैं कद्दूकस कर लूँगी। यदि बालों की लंबाई ज़्यादा है तो आप दो प्याज भी ले सकते हैं। बाल, बालों की लंबाई यदि कम है तो एक प्याज ही काफ़ी है, एक प्याज का रस ही काफ़ी है बालों के लिए।
और कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता दोस्तों कि हम बहुत सारे हेयर पैक लगाएँ तरह तरह के हेयर पैक होते हैं, परंतु टाइम नहीं रहता है। कम समय में बालों की किस तरह से केयर की जाए ताकि हमारे बाल भी अच्छे मज़बूत हों, अच्छे घने हों। तो ये वीडियो आप सबके बहुत ही काम आने वाला। वीडियो अच्छा लग जाए दोस्तों तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इसे किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो यहाँ पर एक कटोरी के ऊपर मैंने छन्नी रख ली है, चाय वाली छन्नी ले सकते हैं आप, चाहें तो कोई पतला सा कपड़ा भी ले सकते हैं और कपड़े से भी आप इसे छान सकते हैं। छन्नी के ऊपर कद्दूकस किया हुआ प्याज डाल दिया है और बस चम्मच की सहायता से दबा दबा कर प्याज का रस निकाल लेना है। और ये जो प्याज का रस है दोस्तों, आपके स्कैल्प में यदि किसी तरह का इन्फेक्शन है, किसी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वह भी दूर करता है प्याज का रस। तो बस इस तरह से चम्मच से दबाती जा रही हूँ और प्याज का रस मैंने करीब करीब निकाल लिया है। ये देखिए, आप चाहें तो हाथों की सहायता से, उंगलियों से भी इसे दबाकर आप निकाल सकते हैं, बहुत आसानी से प्याज का रस निकल जाता है। और जो ओनियन जूस होता है दोस्तों, हमारे बालों का झड़ना बिल्कुल ही रोक देगा यदि आप दो सप्ताह भी इसका इस्तेमाल करेंगे। और आपको दोस्तों इसे सप्ताह में कम से कम दो से तीन बार तो ज़रूर लगाना। टाइम है तो तीन बार ज़रूर लगाएँ, टाइम नहीं है तो वीक में दो बार ज़रूर लगाएँ। आप चाहें तो इसे रात भर लगाकर भी रख सकते हैं, आप चाहें तो सुबह के समय नहाने से कम से कम दो घंटे पहले ज़रूर लगाएँ। कोई भी रेमेडी जब हम बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं ऑयल की, तो दोस्तों आपको उसे थोड़ी देर लगा कर ही रखना है। जितना अच्छा लगा कर रखेंगे उतना अच्छा उसमें इफ़ेक्ट आएगा। यहाँ पर तेल आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, जो भी तेल आप लगाते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑलिव ऑयल ले रही हूँ। ऑलिव ऑयल हमारे बालों को घना करता है, हमारे बालों के झड़ने को रोकता है, डैंड्रफ होने से बचाता है। साथ ही साथ क्योंकि जब डैंड्रफ ज़्यादा हो जाते हैं दोस्तों तो उससे भी हेयर फॉल की समस्या बढ़ने लगती है। तो कोशिश करें कि डैंड्रफ होने ही ना पाए। तो प्याज के रस में मैंने दो चम्मच ऑलिव ऑयल को डाल दिया। खूब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर दें। आप ऑलिव ऑयल की जगह कोकोनट ऑयल या फिर आप कैस्टर ऑयल भी डाल सकते हैं, वो भी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तीसरी चीज़ दोस्तों जो हम इसमें डाल रहे हैं वह है शहद। सिर्फ आधी छोटी चम्मच ही आपको शहद डालना है। शहद डालने से दोस्तों हमारे बालों में बहुत अच्छी चमक आती है, हमारे बालों को, हमारे स्कैल्प को बहुत अच्छा नरिशमेंट मिलता है। और जब हमारे बालों, बाल नरिश होंगे, हेल्दी रहेंगे, तो अपने आप ही हेयर फॉल की समस्या कम हो जाएगी और धीरे-धीरे हेयर फॉल की समस्या बिल्कुल ही रुक जाएगी। तो शहद लेना है, बिल्कुल आधी छोटी चम्मच आप देख सकते हैं।
तो प्याज का रस, ऑलिव ऑयल और आधी चम्मच शहद डालकर आपको इसे मिक्स करना है और इस तेल को आपको अपने बालों पर, आपके स्कैल्प पर बढ़िया अच्छा मसाज करते हुए लगाना है, ताकि आपके बालों के अंदर, आपके स्कैल्प के अंदर ये ऑयल, ये प्याज का रस आपके स्कैल्प के अंदर तक के जा सके और इसका आपके बालों को भरपूर फ़ायदा मिल सके। बालों का टूटना रुकेगा, बाल घने होंगे, बाल मजबूत होंगे। यदि बाल मजबूत होंगे तो खैर अपने आप ही टूटना रुक जाएगा। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और ये हमारी रेमेडी बनकर तैयार है दोस्तों, जो कि आपके बालों को मजबूती देगी, आपके बालों की जड़ों को स्ट्रॉन्ग बनाएगी और हेयर फॉल की समस्या रुकेगी। आप इस ऑयल को बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे एक सप्ताह का बना लें, ज़्यादा दिन का ना बनाएं, ताकि वीक में जैसे मैंने आपको बताया दो से तीन बार लगाना है। और बढ़िया इसे जब भी आपको हेयर वॉश करना है रात को लगा कर रखें, कोई बात नहीं, कोई स्मेल नहीं आएगी प्याज के रस से। आप सुबह नहाने के दो से तीन घंटे पहले लगाकर ज़रूर रखें ताकि भरपूर फ़ायदा मिल सके। इसके बाद हेयर वॉश कर सकते हैं आप और ये आपका तेल बनकर तैयार है दोस्तों। तो हाथों की सहायता से, उंगली की सहायता से अच्छा डिप करके लगाएं या किसी कॉटन पैड की मदद से भी आप इसे लगा सकते हैं, जैसे भी आप लगाना चाहें। मसाज करते हुए ही आपको इसे लगाना है। सप्ताह में दो बार, तीन बार लगाएं, फिर हेयर वॉश कर सकते हैं। तो ये देखिए कॉटन पैड को मैंने डिप किया है और आपको इस तरह से इसमें लगाना है। तो बालों की जितनी अच्छी केयर करेंगे उतने अच्छे आपके बाल रहेंगे, बालों का टूटना रुकेगा और बालों, जो बाल हमारे समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं वह भी ठीक होंगे और बाल हमारे घने मजबूत होंगे। तो आप देख सकते हैं मेरी बेटी के बाल बहुत ही हेल्दी हैं क्योंकि पूरी इसकी केयर की जाती, किस तरह से ये ऑयलिंग करती है इसका वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, किस तरह से शैम्पू करती है इसका वीडियो भी मैं आपके लिए जल्दी ही लेकर आ रही हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें।